Poshan tracker app में जिन आंगनबाड़ी सेविकाओं का आधार वेरिफिकेशन नहीं हो पा रहा है या फिर poshan tracker App में किसी भी बच्चे या किसी भी लाभार्थी के प्रोफाइल अपडेट में जाके मान लीजिए कि बच्चे के माता या पिता का आधार नंबर डाल के अगर आप लोग सबमिट कर रहे हैं तो वो आधार संख्या यहाँ पे शो नहीं कर रहा है। या फिर मान लीजिए कि आधार के अनुसार जो भी नाम वगैरह में करेक्शन कर रहे हैं तो वो करेक्शन होके यहाँ पे नहीं आ पा रहा है, जिसके चलते सभी आंगनबाड़ी परेशान है और यहाँ पे उनका आधार वेरीफाई नहीं हो पा रहा है। जैसा कि आप लोगों को विभाग की ओर से भी बोला जा रहा है कि 15 तारीख तक सभी आंगनबाड़ी सेविकाओं को जितने भी लाभार्थी हैं उनका 100 परसेंट आधार वेरीफाई कर लेना है। तो देखिए, विभाग की ओर से तो बोल दिया गया है कि 15 तारीख तक कंप्लीट कर लें, बट यहाँ पे जो 14.3 का जो न्यू अपडेट आया है, जिसके चलते आंगनबाड़ी सेविकाओं की प्रॉब्लम और बढ़ चुकी है। उनका ना तो प्रोफाइल अपडेट कंप्लीट हो पा रहा है। देखिए, कंप्लीट तो हो जा रहा है, लेकिन वहाँ पे जो शो करना चाहिए नाम करेक्शन करने के बाद या आधार नंबर डालने के बाद, वो यहाँ पे शो नहीं कर रहा है, जिसके चलते आंगनबाड़ी सेविकाएँ परेशान है और उनका आधार वेरीफाई भी नहीं हो पा रहा है। तो देखिए, अभी क्या हो रहा है कि poshan tracker App पे काम जो चल रहा है, जिसके चलते आप लोगों की ये प्रॉब्लम आ रही है। तो इस वीडियो में हम आपको एक काम बताने वाले हैं, जो सभी आंगनबाड़ी सेविकाएं कंप्लीट कर लेंगी तो उनको जब नेक्स्ट अपडेट आएगा तो उनको आधार वेरीफाई करने में प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो चलिए इस वीडियो में जान लेते हैं कौन सा काम आप लोगों को कंप्लीट कर लेना है। अगर इस वीडियो में दी गई जानकारी आप लोगों को पसंद आती है तो इस वीडियो को आप लोग लाइक कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो नीचे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाकर ऑल का बटन जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा, क्योंकि आने वाले जो भी नेक्स्ट वीडियो है उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। तो देखिए, सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पर बैक आ जाना है। बैक आने के बाद देख लीजिएगा कि आपको किनका आधार वेरिफिकेशन करना है। जिन बच्चे का भी आधार वेरिफिकेशन नहीं हुआ है, यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करना है। थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको प्रोफाइल अपडेट वाले सेक्शन में आ जाना है। और प्रोफाइल अपडेट वाले सेक्शन में आने के बाद यहाँ पे आप लोग जैसा कि जानते हैं कि अगर बच्चे का आधार कार्ड नहीं है तो यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाता है, child does not have Aadhaar, तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो ये जो बच्चे वाला आधार का ऑप्शन है यहाँ पे बंद हो जाएगा और यहाँ पे मदर का आधार का ऑप्शन आ जाएगा। तो आपको मदर का आधार नंबर डाल देना है और यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ मदर का ही डाल देना है। अगर मान लीजिए बाय द वे किसी बच्चे के माता का आधार नहीं है तो यहाँ पे एक और ऑप्शन मिल जाता है, mother does not have Aadhaar, तो यहाँ पे उसके पिता का आधार नंबर डाल दीजिएगा, यहाँ पे उसके पिता का डेट ऑफ बर्थ डाल दीजिएगा। ये जो डेट ऑफ बर्थ और आधार डालेंगे सेम टू सेम आधार के अनुसार ही डालना है, क्योंकि अगर आप लोग आधार के अनुसार नहीं डालते हैं तो फिर से आपको प्रॉब्लम हो सकती है। तो इसीलिए आप लोग आधार अपने पास रख के ही ये सारा काम कीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे ये सभी डिटेल्स डालने के बाद आपको यहाँ पे आ जाना है नाम वाले सेक्शन में। जैसे कि यहाँ पे अगर पिता का आधार डाल रहे हैं तो पिता का आधार भी आपको करेक्शन कर लेना है। आधार कार्ड पे इनका जो नाम दिया गया है और यहाँ पे जो नाम ऐड किया गया है वो आधार के अनुसार होना चाहिए। अगर मान लीजिए माता का आधार दे रहे हैं तो माता का भी आधार को करेक्शन कर लेना है। करेक्शन करने के बाद आपको क्या करना है, सबमिट कर देना है। जैसा कि अब आप लोग बोलेंगे हम लोग सबमिट तो कर दे रहे हैं लेकिन शो नहीं कर रहा है, तो ये काम आप लोग कंप्लीट कर लीजिएगा। तो जैसे ही नेक्स्ट अपडेट आएगा तो आप लोगों को फिर से कोई करेक्शन करने की ज़रूरत नहीं होगी, सभी चीज़ करेक्शन रहेंगे। तो आप लोग फटाफट से जितने भी बच्चे हैं या जिनका भी आप लोग आधार वेरिफिकेशन करना चाहते हैं वो आसानी से कर सकते हैं। और जैसे कि जो लोग भी ग्रोथ मॉनिटरिंग कर रहे हैं उनका भी यहाँ पे प्रॉब्लम हो रही है। ग्रोथ मॉनिटरिंग करने के बाद यानी बच्चे का हाइट वेट डालने के बाद भी उनका हाइट वेट शो नहीं कर रहा है, तो वो लोग भी अपना हाइट वेट जो भी डालना चाहते हैं डाल के ऐसे ही छोड़ दीजिए और थोड़ा सा रिलैक्स हो जाइए। तो इसी प्रकार से आप लोग जितने भी आंगनबाड़ी सेविका हैं सभी लोग ये काम कर सकती हैं। और जो भी आंगनबाड़ी सेविकाएं यहाँ पे न्यू रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं किसी भी लाभार्थी का, तो उनका यहाँ पे न्यू रजिस्ट्रेशन करके सबमिट करके छोड़ दीजिए। जैसे ही नया अपडेट आता है तो जो भी लाभार्थी का रजिस्ट्रेशन हुआ रहेगा वो आपका वहाँ पे दिखाने लगेगा। बाद बाकी जो भी आंगनबाड़ी सेविकाएँ होम विजिट करना चाहती हैं उनका होम विजिट कंप्लीट हो रहा है और डेली ट्रैकिंग का जो काम है वो भी यहाँ पे हो रहा है। तो बस आज के इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। अगर इस वीडियो में दी गई इन्फॉर्मेशन आप लोगों को सही लगी हो, अच्छी लगी हो, तो इस वीडियो को आप लोग लाइक कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और आप लोगों को जो भी कमेंट हो आप लोग हमें कमेंट करके बताइएगा कि वीडियो कैसा लगा। तो मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का हमारे साथ इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।